आज के बजट के बारे में तो आपनों को पुरी जानकारी मिल गई है बजट प्रस्टूप कर दिया गया है और इसमें मानिये उप मुख्यमंत्री ने बजट पेस किया है और बहुत अच्छे डंग से संचेप में वहां भासन दिया दिदान सभा में और उसके बाद बजट के महत्तुपूर्ण विश्यों पर उन्होंने चर्चा भी कर दी है तो इन सब योजनाएं आपको मालूम है कि हम लोगों ने बजट में हर शक्र के बारे में ख्याल रखाए एक तो मौलिक चीज आप समझेए कि जो योजनाएं पहले से चल रही है और खास करके जो सात निश्चे पिछली बार हमने शुरू किया था उसमें जो चीजें जैसे कुछ जगों पर सड़कों का निर्मान या हर घर नल का जल उसका कुछ जगह पर काम जो रुका हुआ बचा है उन सब चुझों के बारे में सारे प्रबंध कर दिया गया है और यह इस बार का बजट में इस बात का देख किया गया है कि यह पूरी पूसीस होगी कि एक साल की अंदर जितनी भी चीजें पहले से चल रही है उस काम को पूरा कर देख और इसके अलावे जो जल जीवन हरियाली अभियान के अंतरकर जो काम हो रहा उसको आगे दंतर रूप से बढ़ाया जाएगा और इसके अलावे हमारे उक्प उतना की गई है उसके बारे में जो कुछ भी कैबिनेट ने पास किया और जब कैबिनेट ने पास किया तो विभिन विभागों ने इसके लिए जो जरूरी योजनाये हैं उस पर काम किया और बनाया है और इस साल के बजट में प्रावधान किया गया है इस पर सारा काम हम ल पर दोनों पर और जादा पैसा खर्च करने के बारे में निरने लिया गया है तो सब लोगों को जो सुभिधा मिले हैं उस सब चीज के लिए प्राप्धान है ऐसी परिष्टिती में भी जबकि आप जानते हैं कि इस वार जो पिछले ग्यारा बारा महीने से जो कोरोना का दौर चला है उसका तो एक प्रभाव पड़ा ही है लेकिन इस सब चीजों के बावजूर हम लोगों का मन है कि हम लोग निश्चित रूप से आगे बढ़ाएंगे और कोरोना के दौर में भी जो लोगों को रहत पहुचाने के लिए केंद अगले साल के लिए और अच्छे ढंसे बिहार की प्रगती हो इसके लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं और बजट में एक एक शीज का प्राप्थान किया गया है और मंत्री जी ने तो पूरे तोर पर आपको बता दिया है और हाउस में भी बताया है संचेप में एक एक चीज के बारे में ने चर्चा कर दिया और इसके अलावे आपकों के समक्समिंत बता करें नहीं हैं हम उस पर अनुपालं करना चाहतें उसको क्रियानवित करना चाहतें उसके लिए बजट में बहुत सारे प्रावधान किये गए हैं ऐसी परिस्तिती में जबकि आप जान रहें कि आर्थिक इस्तिती पर पूरे दुनिया में पूरे देश में सब पर असर पड़ा है तो हम लोग उसके अलावे भी सब काम को आगे बढ़ना चाहते हैं और करना चाहते हैं सब का सहयोग मिलेगा सब ल सब्सक्राइब करेंगे और बीस लाग से ज्यादा लोगों के लिए पुरोजगार का अवसर मिले इसके लिए हम लोग काम करें तो बात नहीं समझते हैं तो कीनों नों बनेगा साहब आपको मेडिकल इंवर्स्टी बनेगा और जो हमारे जितने इस्टिचूसंस हैं आपको इंजिनियरिंग इंवर्स्टी भी बनेगा और उसके लावे खेल के लिए भी एक विस्विद्याले बनाने की बात है और चुकि आप जानते हैं कि राजगीर वेतने बड़े पैवाने पर काम हो रहा है तो यहीं तै किया गया कि और कहीं किसी ज जगह लेने की ज़रुवत नहीं पड़ेगी वहीं पर विस्विद्याले बनाएंगी तो जान रहा है आज का तैय नहीं है कि तो दस साल पहले से तैय है और पर काम होना जितने बड़े पैवाने पर सुरू हुआ है कर दोफा कि स्थेडियम से लेकर कर की कि काम वहां पर किस तरह से लोगों के खृलाडियों को प्रिंट करने के तश्ज सोच करके ही सब लोगों ने बिचार किया और कहा कि वहीं पर क्ःफ मेंका अच्छा होगा बहतर हो गया और बाकिया म tama इंजिनेरिंग के लिए और मेड देखना शुरू कर दिया है कि किसका कहा होगा तो उसके लिए भी सबतयारी चल रही है और जब वो अंतिम हो जाएगा कि कहा पर और क्या बनेगा तो इसके बारे में फिर मात बाहते हैं इसको भूस्ता की जाएगी हम लोग बनाएगे इसको बढ़ावात देने के लिए तो आ सब को पढ़ना चाहिए लेकिन सिर्फ पढ़ना ही काम नहीं है उसके अलावे खेल पूद के प्रती भी आकरसंद पैदा होता रहा है तो उसका सभाव ही नहीं बेहतर बनेगा बल्कु उसका भविस्त भी और बेहतर बनेगा तो पढ़ाई के साथ साथ इस सब चीज़ों के ल सब्सक्राइब करें लेकिन जब यह बात आई है तो हमने जरूर हमारे कारियाले से ही यह पूछा गया है और उन लोगों को बताया गया है कि जो भी स्थिति इसके बारे में बताई है लेकिन अभी आप जानते हैं कि हम दो बज़े के थोड़ा पहले यहां पर लॉट करके कि आए हैं तब हमको जानकारी मिली कि यह बात जो उन लोगों ने का सही नियम के पूरे तोर पर देख करके जांच करके आप ही लोग मीडिया के समक्ष इस सब चिनों को बता दी और जो पहले एक बात आई थी तो उसके बारे में जो बात आई थी ततकाल उस पर जांच करना क पर जांच करना और कहा गया है कि हर द्रिश्टी कून से एक एक चीज पर सजग रहिए और ताकि इस तरह से कोई नहीं कर सके तो यह सब बातों के बारे में कहां गया है लिकिन इसके टीटेल के बारे में आपको वही कोई पता देख करें और साथी बेल आइकन दबाना ना कुलें!